आज मैं करने वाली हूँ इस ड्राइंग रूम का पूरा मेकओवर, कॉज मैं इससे बहुत बोर हो चुकी हूँ, तो मैं बिल्कुल चेंज करने वाली हूँ।
Hello everyone, welcome back to my another blog. तो आज मैं करने वाली हूँ फिर से एक मेकओवर। लास्ट वाले मेकओवर को आपने मुझे बहुत प्यार दिया था, बहुत अच्छे व्यूज गए थे और thank you guys, आपने मुझे इतना प्यार दिया। तो आज मैं फिर से एक न्यू मेकओवर करने वाली हूँ। वो करने वाली हूँ मैं ड्राइंग रूम का पूरा मेकओवर और इसमें मैं ए टू जेड चीज़ें चेंज कर दूंगी। और मैं बहुत बहुत बोरिंग बोरिंग सा हो रहा है तो मैं सब कुछ चेंज करने वाली हूँ। कर्टेन्स, सोफा कवर और सिटिंग भी सारी चेंज करने वाली हूँ। तो आज करते हैं अपने ड्राइंग रूम का मेकओवर। और सबसे इम्पॉर्टेंट, मैंने जो मीशो हॉल किया था ना, मीशो home decor हॉल, उसको भी बहुत ज़्यादा लाइक किया गया और उसी सारे आइटम्स में से वो सारे आइटम्स मैं आज यूज़ करने वाली हूँ अपने ड्राइंग रूम में। तो करते हैं आज का ब्लॉग स्टार्ट और करते हैं पूरा मेकओवर ड्राइंग रूम का। तो पहले मैं ड्राइंग रूम का पहले वाला हाल दिखा देती हूँ, फिर मैं बाद वाला हाल दिखाऊंगी। तो गाइज आप मुझे बताइएगा कि मैंने कैसा मेकओवर किया। और मैंने एक मेकओवर और किया था रूम वाला, तो अगर वो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर से देख लीजिएगा। I hope कि वो भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो। तो मैं और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी डाल दूंगी, तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। तो करते हैं आज का ब्लॉग स्टार्ट और करते हैं आज बहुत सारी मेहनत। दिवाली ने दिवाला निकाल दिया है सच में। तो चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं।
तो इस रूम का मैं करने वाली हूँ मेकओवर ड्राइंग रूम का। और अभी मैं ना एक्चुअली मैं ये सारे कर्टेन्स भी मैं चेंज करने वाली हूँ, कॉज ये कर्टेन्स भी काफ़ी पुराने पुराने से लग रहे हैं, हालांकि ज़्यादा नहीं, लास्ट टाइम यूज़ किए थे। और इस वॉल को भी मैं डेकोरेट करूँगी और यहाँ पे भी मैं कर्टेन्स डालूंगी जो कि अभी मैंने नहीं डाले थे। और इस वॉल पे भी मैं कुछ करूँगी और मैं सोच रही हूँ कैबिनेट को इधर चेंज कर दूँगी। तो अभी मैंने स्टार्ट करी सफाई। और यहाँ पे एक्चुअली में ना कुछ टाइम के बाद हम लोग छः सात या साल भर के बाद ना एक ही उससे बोर हो जाते हैं। तो सेम वही मेरे साथ हो रहा था कि मैं बहुत ज़्यादा बोर हो गई थी, तो मुझे अभी इसको चेंज करना था। और दिवाली से बेटर मौका हमें कभी नहीं लगता, कॉज इस टाइम पे सब कुछ न्यू न्यू और सब कुछ लाइट्स वाला होता है। दिवाली एक ऐसा टाइम होता है जहाँ हर जगह लाइट्स लाइट्स दिखती रहती है और मैं भी इस समय लाइट्स वगैरह का बहुत यूज़ कर रही हूँ अपने मेकओवर वगैरह में। तो यहाँ सबसे पहले मैंने कर्टेन्स उतार दिए, कॉज अब इन बड़े वाले कर्टेन्स जो है बस उसकी नीड है, बीच वाले कर्टेन की मुझे नीड नहीं है। तो अभी मैं इसको वॉश करूँगी। और वॉश करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, इसको जब भी वॉश करें ना तो ये निकल जाते हैं लॉक्स जो होते हैं। हमेशा वॉश करने के टाइम पे दो या तीन लॉक्स तो निकलना मस्ट ही है, इसके बिना तो काम ही नहीं होता इनका। तो हम इसका इलाज करते हैं। इसका इलाज हम ऐसे करेंगे, इन लॉक्स को लेके पहले प्लेट्स बना लीजिए, उसके बाद थ्रेड से इसको टाई कर दीजिए और ये लॉक्स कहीं नहीं जाएंगे, आराम से वॉश हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, पर्दे एक दूसरे में जो फंसते हैं ना, हम जो चार पांच पर्दे डाल देते हैं, खींचना पड़ता है, वो भी नहीं होगा, बहुत इजीली सॉफ्ट वॉश हो जाएगा और ये आप कहीं नहीं जाने वाला है। उसके बाद मैंने यहाँ पे सोफ़े साफ़ करने के लिए एक ब्रश लिया। मेरा वैक्यूम क्लीनर बहुत ज़्यादा हैवी हो रहा था, तो मेरा बड़ा वाला है ना, तो उससे मैं नहीं कर पा रही थी, तो मैंने यहाँ पे ये ब्रश लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डीप क्लीनिंग स्टार्ट करी। लिटरली मेरी मतलब हर वीक मेरे घर में आंटी लगा रखी है, तो वो हर फ्राइडे को मेरे यहाँ डीप क्लीनिंग करती है बहुत अच्छे से, और करके भी जाती है बहुत अच्छे से। बट मैंने जब आज क्लीनिंग करी है ना, इतनी धूल मिट्टी निकली है, दबा दबा के, झाड़ झाड़ के, मतलब लिटरली सब काला हो गया था। उसके बाद अब ये सारी वॉल्स वगैरह मैंने क्लीन करा और उसके बाद सारा सामान यहाँ से फ़ोटो फ्रेम्स वगैरह हटाए, क्योंकि जब तक वो सारी चीज़ें हटा के अच्छे से साफ़ नहीं करो ना, वो डीप क्लीनिंग वाली वो खुशी आती नहीं है। और साथ में आंटी भी आ गए थे, तो वो भी मेरी हेल्प करानी थी, तो अभी मैंने सब हटा हटा के झाड़ू और पोछा करवाया। उसके बाद ही मैं सारी डेकोरेशन वगैरह स्टार्ट करूँगी। तो अभी सबसे पहले मैंने इस सेंटर टेबल को अच्छे से क्लीन करने का सोचा और मैंने इसका ग्लास हटा दिया है। तो पहले भी मैं सारा सामान निकालूंगी इसमें से, जो भी इसमें फ्लावर स्टिक्स पड़े हुए हैं ना, वो सब निकाल के, लीव्स वगैरह, तो उसके बाद मैं इसको डीप क्लीन करूँगी, बिकॉज इसमें भी डस्ट आ गई है। आप सोचिए, मतलब डस्ट पता नहीं कहाँ कहाँ से आती है, ग्लास लगाने के बावजूद इसमें अच्छा खासा डस्ट है। और मैंने यहाँ पे अपना सॉक्स पहना, और ये मैंने आप kitchenmakeover वाले में आपने देखा होगा कि, कि मैंने ये सॉक्स वाला ट्रिक बताई थी, तो यहाँ मैंने सॉक्स वाला पहना। उसके बाद मैंने ये क्लीन करना स्टार्ट किया और मेरे घर में जितने भी बेकार सॉक्स थे ना, वो सब बहुत ज़्यादा काम आ रहे थे मेरी सफाई में, कॉज मैं इसी से ब्रश वगैरह डाल डाल के मैंने सारी सफाई अच्छे से कर ली और उससे हाथ भी नहीं छिले, अदरवाइज़ हाथ ना छिल से जाते हैं तो फिर स्किन बहुत अजीब सी लगती है। तो यहाँ पे बस मैंने बच्चों को भी लगाया लीव्स वगैरह लगाने में, और यहाँ मेरे बच्चों ने बहुत हेल्प कर दी। तो पूरी सेंटर टेबल अभी हो गई है क्लीन। क्लीन होने के बाद ना इसमें अलग ही जान आ गई है। इसके बाद मैंने इस कैबिनेट को मैं ये सामने वाले में शिफ्ट करा रही हूँ, कॉज ये साइड में लगा हुआ नहीं सही लग रहा था और मुझे कुछ ना कुछ चेंज तो करना ही था, तो अभी इसको हमने लगा दिया है सामने। और यहाँ पे ये जो कैबिनेट का कलर है ना, ये कलर ऐसा है, इस पर इतनी सी भी धूल होती है ना वो तुरंत दिखती है। और ये पॉलिश वाला जो फर्नीचर होते हैं ना, इसमें दिखता भी कुछ ज़्यादा ही है। तो अभी बस मैंने पहले साफ़ करा, उसके बाद मैंने कोलिन से डाल के मैंने इसको अच्छे से मैं क्लीन करूँगी।
फिर ये अलग ही चमक के आ जाएगा। और मतलब इस टाइम पे तो मुझे कोलिन लग रहा है ये पूरा फिनिश होने वाला है, कॉज इस कोलिन ने भी दिवाली में मुझे लग रहा है इसकी शायद डिमांड भी ज़्यादा बढ़ जाती होगी। तो बस यहाँ पे फिर से मैंने एक बार सेंटर टेबल को कोलिन से क्लीन किया और उसके बाद मैंने यहाँ पे कर्टेन्स लिए हैं। और कर्टेन्स इस समय फॉइल प्रिंटिंग वाले बहुत चल रहे हैं, ट्रेंड में हैं, तो मैंने अभी वही लिया है। और इस टाइम पे एक और है जो कॉटन में है चल रहे हैं, कॉटन में प्रिंट्स वाले, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। बट ड्राइंग रूम में ना थोड़े से इसी तरीके के शाइनी या फॉइल प्रिंट वाले अच्छे लगते हैं। तो बस अभी मैं कर्टेन्स लगाती हूँ। कर्टेन्स लगाने के बाद ही ना रूम का लुक पूरा चेंज हो जाता है। कभी कभी लगता है ना कि कर्टेन्स टाइम टू टाइम मतलब हर छः महीने में थोड़ा सा ऑल्टरनेट करके रख लगानी चाहिए तो अच्छा लगता है। तो ये मैंने मीशो से मंगाया था, आपने देखा होगा लास्ट मेरा मीशो वाला हॉल। और मैंने दो मीशो हॉल डाले हैं, दोनों ही बहुत अच्छे बनाए हैं। I hope कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो। और ये काफ़ी अच्छे लेंथ में है स्ट्रिंग्स ये वाली फ्लावर्स, तो आप इसको भी कभी यूज़ करिएगा मेकओवर वगैरह में, बहुत अच्छा लगेगा, रूम वगैरह में अलग ही लुक आ जाता है। उसके बाद मैं इस लैम्प को, मैंने एक लैम्प और ये मंगाया था, ये अमेज़न से ही मंगाया है, बहुत अच्छे लैम्प्स है ये। और इसके बाद मैंने टेबल वगैरह यहाँ पे सेट कर दिया। मैं टेबल को बीच में नहीं लगा दी, मैं साइड में लगा दी। जब नीड होती है तो मैं इसको बीच में कर लेते हैं। उसके बाद सोफे वगैरह सब अपनी जगह पे एडजस्ट करे और कॉज झाड़ू पोछा बहुत अच्छे से हो गया था आज, तो अलग ही लग रहे थे। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे सोफे के कवर पे लगा रही हूँ। सोफे के कवर मैंने यहाँ पे एंटी स्लिप वाले खरीदे हुए हैं। आ, तो वो यहाँ जैसे लगा दोगे ना वैसे का वैसे ही रहेगा, नहीं बिल्कुल भी नहीं हिलने वाला, बिल्कुल चिपक जा रहा है वो इससे। बस जो सोफे के कवर मिले ना वो भी काफ़ी अच्छे मिल गए थे और एंटी स्लिप वाले काफ़ी बेटर होते हैं। बिकॉज मेरे बच्चे जब चढ़ते थे ना, वो जो पहले वाले सोफे के कवर थे तो वो गिर जाते थे, तो मुझे बार बार सही करना रहता था, वो बहुत हेडेक वाला काम लगता था। तो इससे ये वाला प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि ये लगाने इसके साथ ही बिल्कुल वहीं का वहीं स्टिक हो जा रहा है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया ये ब्लैक कलर के कुशन्स ट्रायंगल शेप में, और ये मेरे अभी न्यू तो नहीं है बट ये बहुत प्यारे लग रहे हैं और इस पे काफ़ी मैच भी हो रहा है। आप देखिए, अब आप बताइए कैसा लग रहा है, है ना, अच्छा लग रहा है ना लोग। उसके बाद ये भी मैंने मीशो से ही मंगाया है, ये वॉल डिकॉर वॉल क्लॉक है, बहुत औसम है। और ये भी मैंने आपके संग मीशो हॉल में शेयर किया हुआ है। अगर आपको उसकी डिटेल्स चाहिए हो तो वो मीशो हॉल देखिएगा, आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगी। और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने सबके लिंक्स प्रोवाइड कर दिए हैं, तो सबको आपको हेल्पफुल हो जाएगा। तो अब इसके बाद मैंने यहाँ पे सारी सफाई करने के बाद मैंने यहाँ पे सेंटर टेबल को साइड में लगा दिया और इसके बाद ऊपर मेज पोस्ट डाला। उसके बाद यहाँ पे ये सारा का सारा आइटम जो है वो सब मीशो से है। और इस बार तो मीशो की सच में home decor में मीशो ने बहुत हेल्प करी है, बहुत ज़्यादा बड़ी वाली फ़ैन हो गई हूँ मैं। तो यहाँ पे ये तीनों, ये भी बहुत डोनट पॉट्स थे, ये भी बहुत अच्छे लग रहे थे डोनट के शेप में। और ये काफ़ी ट्रेंड में भी है, शॉर्ट्स वगैरह में भी आप देखते हो कि बहुत ज़्यादा इसको दिखाते हैं।
और उसके बाद ये भी मैंने स्टैच्यूज़ मीशो से ही मंगाए थे। उसके बाद मैंने ये कर्टेन्स लगवाए, वॉश करने के बाद देखिए इसमें एक भी लॉक नहीं निकला है। और ये फिर मैंने कर्टेन्स लगवाए हस्बैंड से, कॉज यहाँ पे कर्टेन की नीड हो रही थी। और सबसे इम्पॉर्टेंट ये जो लाइट्स, ये मैंने kitchenmakeover में भी आपके संग शेयर की थी। ये लाइट्स, ये पतली सी स्ट्रिंग होती है, बिल्कुल साइड से आप लगा दीजिए। देखिए ये हल्का सा पीछे से हटाते जाइए और धीरे धीरे लगाते जाइए। इसको लगाने के बाद ही ना अलग लुक आता है। और सबसे बड़ी बात, इसकी दो साल की गारंटी है, तो इसका कोई इश्यू नहीं है। मतलब सोचिए दो साल तक तो ख़राब ही नहीं होना है। तो यहाँ पे आप लेकिन किसी हेल्प करके ही लगवाना, अकेले तो नहीं पॉसिबल है। तो आराम से लगा दीजिए और आराम से कनेक्ट हो जाता है और कहीं नहीं, मतलब अलग ही लुक आ जाता है लगाने के बाद। मैं वो अभी ऑन करके दिखाऊंगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्टूल रखा, ये बहुत एंटिक वाला स्टूल था, बहुत प्यारा लग रहा था। ये मैं जस्ट अभी एक एग्जीबिशन से लेकर आई हूँ और बहुत अच्छा लग रहा था। इसके बाद मैंने यहाँ पे फ्लावर्स लगाए, पॉट लगाया। उसके बाद मैंने यहाँ पे बुद्धा हेड रखा और ये तो अलग ही मतलब मज़ा आ गया था इसको देख के। और ये मैंने बड़े
मन से लेकर आई थी और ये सच में सुंदर भी लगा।
सो फाइनली पूरी दिन की मेहनत के बाद मेरा रूम हो गया रेडी और मैं अब इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ आपके लिए।
सो, ये रूम हो गया है पूरी तरीके से कंप्लीट, बहुत अच्छी तरीके से क्लीनिंग करके और ये कर दिया मैंने पूरा मेकओवर। और सबसे ज़्यादा मुझे ये वाली बॉल पसंद आई है, मैं अपना पर्सनली बताऊं, कॉज इसमें ये लाइट्स लगने के बाद ये बिल्कुल ऑसम लग रही है। देख रहे हैं लाइट्स मैंने शायद चारों तरफ से लगा दिया। उसके बाद जस्ट इसका एक कनेक्शन कर दो अडेप्टर से लगा के, वो आपको देते हैं और बहुत सुंदर लगता है। और ये कर्टेन्स मैंने यहाँ पे लगा दिए थे, तो ये भी बहुत अलग लुक दे रहे हैं। और बस ये हो गया पूरी दिन की मेहनत के बाद, जो कि आपको कुछ ही मिनट्स के वीडियो में दिख रहा है। और I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा कि ये मैंने कैसा मेकओवर किया है। और इसमें मैंने सारी ही चीज़ें मीशो की यूज़ करी है, तो मैंने मीशो हॉल भी आप ज़रूर से देखिएगा, आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। और ये जो एंटीक स्टूल है ना, ये तो अलग ही दे रहा है। और ये बुद्धा, और ये भी मैंने अमेज़ोन से ही मंगाया था, बहुत सुंदर लग रहा है इस बार ये। और ये सब लोगों ने मुझसे इसका लिंक मांगा था बट मैं नहीं प्रोवाइड कर पाई थी, बट मेरे पास मैं क्योंकि मीशो पे अवेलेबल नहीं है। तो गाइज़ ये मेरा पूरा फुल लुक मेरा इस ड्राइंग रूम का। आई होप कि सब लोगों को अच्छा लगा होगा, बहुत इन्जॉय किया होगा। और बस मैं यही होप करती हूँ कि सब लोगों को मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो प्लीज़ ज़रूर से लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं फिर मिलती हूँ आपसे न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।